नमस्कार प्यारे मित्रों, Neelu coaching classes में आपका हार्दिक स्वागत है। प्रश्नों की श्रृंखला में IMP question हम करवा रहे हैं आपको। इससे अगली वाली वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर एक, दो आपको कंप्लीट करा दिया। इसके बाद में आपको सही जोड़ी भी हमने बता दी है। तो क्वेश्चनों की श्रृंखला में आज हम पढ़ेंगे IMP क्वेश्चनों में क्वेश्चन नंबर तीन और क्वेश्चन नंबर चार, जो कि परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी परिधि 22 सेंटीमीटर है। वृत्त के चतुर्थांश का चौथा भाग ज्ञात करना है तो हम यहाँ लिखेंगे दिया है, दिया है वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। परिधि क्या दे रखी है हमें, परिधि दे रखी है वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि दे रखी है 22 सेंटीमीटर। वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। वृत्त के चतुर्थांश, चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल हमें क्या करना है, ज्ञात करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए हमें आर का मान, आर का मान, आर का मान पता होना चाहिए। आर का मान नहीं है तो सबसे पहले निकालेंगे, तब प्रश्न अनुसार आर का मान निकालेंगे, तब प्रश्न अनुसार, तब प्रश्न अनुसार तो क्या निकालेंगे, वृत्त की परिधि। वृत्त की परिधि क्या होती है बेटा, वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि दे रखी है हमें 22 सेंटीमीटर, और वृत्त की परिधि का सूत्र होता है टू पाई आर. क्या होता है, टू पाई आर. बाईस सेंट बाईस दे रखा है, दो ऐसा कैसा रहेगा, पाई का मान बाईस बट्टे सात, आर का मान निकालना है, बराबर में रहेगा बाईस। दो गुणा बाईस को बटे में ले जाओ, चलो त्रियक गुणा करो पहले, यहाँ त्रियक गुणा करने पर समझ जाना, एक का गुणा करेगा करेंगे जब ऐसा कैसा ही आएंगे, बिल्कुल दो गुणा बाईस आर बराबर सात गुणा बाईस।
इसमें हम क्या करेंगे, दो गुणा बाईस को बटे में ले जाएंगे, आर बराबर सात गुणा बाईस बटे दो गुणा बाईस। बाईस से बाईस कैंसिल हो जाएगा, आर निकल के आएगा सात बटे दो सेंटीमीटर। Are का मान निकल के आया है सात बटे दो। हमें ज्ञात करना है वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है। वृत्त के चतुर्थांश, वृत्त के चतुर्थांश, चतुर्थांश का क्षेत्रफल, वृत्त, वृत्त के जो चतुर्थांश का क्षेत्रफल होता है पूरा क्या होता है वृत्त का, पाई आर स्क्वायर. चौथा पार्ट ज्ञात करना है तो चार लिख देंगे, पाई का मान होता है बाईस बटे सात, आर का मान दे रखा है सात बटे दो गुणा सात बटे दो बटे में चार रहेगा, सात से कट जाएगा सात, दो से कट जाएंगे बाईस, ग्यारह बार ग्यारह और सात का गुणा करते करेंगे जब निकल के आएगा ग्यारह सत्तर सतहत्तर बटे में चार। वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल बाईस बटे चार सेंटीमीटर वर्ग है। चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। क्वेश्चन नंबर अगला है, मॉडल बनाने वाली मिट्टी की ऊंचाई 24 सेंटीमीटर और आधार की त्रिज्या 6 सेंटीमीटर एक शंकु बनाया गया है। बच्चे ने इसे गोले में बदल दिया है, ये लिखा नहीं है यहाँ पर, आप मैथ में मिला लेना। गोल बच्चों को इसे गोले में बदला है तो गोले की त्रिज्या ज्ञात करना है। आपको पता होना चाहिए कि शंकु किस टाइप का होता है, ये शंकु होता है, ठीक है। तो शंकु की ऊंचाई दे रखी है 22 सेंटीमीटर, कितनी दे रखी है 24 सेंटीमीटर, त्रिज्या दे रखी है आर बराबर 6 सेंटीमीटर। नाम ए बी सी नाम दे दो। गोले में बच्चे ने बदल दिया है, गोले में बच्चे ने बदल दिया है, गोले की त्रिज्या हमें क्या करना है, ज्ञात करना है। तो त्रिज्या आर पहले दे रखी है, आर में डिफरेंस करना है हमें, इसको कैपिटल आर बना लेंगे, ये हमें ज्ञात करना है। तो दिया है लिख सकते हैं, क्या दे रखा है हमें, क्या गिवन है, दिया दे रखा है, दिया है, दिया है शंकु की या मॉडल बनाने वाली मिट्टी की ऊंचाई या शंकु की ऊंचाई, बात एक ही होता है। शंकु की ऊंचाई शंकु की ऊंचाई एच बराबर दे रखी है चौबीस सेंटीमीटर। शंकु की त्रिज्या, शंकु की त्रिज्या दे रखी है आर बराबर छः सेंटीमीटर। गोले की त्रिज्या हमें निकालना है बेटा, गोले की त्रिज्या निकालना है। क्या लिखेंगे? तब प्रश्न अनुसार, तब प्रश्न अनुसार, प्रश्न अनुसार में क्या है, यहाँ पर लिखेंगे हम, जिसको निकालना होता है उसको हम आगे लिखकर आगे लिखते हैं। गोले की त्रिज्या निकालना है तो दोनों बराबर हैं तो दोनों का आयतन बराबर कर लेंगे। गोले का आयतन बराबर में शंकु का आयतन, शंकु का आयतन। गोले के आयतन का सूत्र क्या होता है? चार बटे तीन पाई आर की घात तीन। क्या होता है बेटा? चार बटे तीन पाई कैपिटल आर की घात तीन, शंकु का होता है एक बटे तीन पाई आर वर्ग एच। ठीक है, चाहो तो आप यहाँ तीन से तीन काट दो, पाई से पाई काट दो, चार आर की घात तीन, इस आर का मान दे रखा है आपको छः सेंटीमीटर, छः को दो बार लिखो, छः गुणा छः, ऊंचाई दे रखी है चार, कितनी दे रखी है? चौबीस दे रखी है। चार बट्टे में जाएगा, आर की घात तीन बराबर छः गुणा छः गुणा चौबीस, बटे में रहेगा चार, चार का लगा देंगे हम चौबीस में भाग, कितनी बार जाएगा? चार छंग चौबीस, कितनी बार जाएगा? छः बार जाएगा, तो आर की घात तीन बराबर आएगा छः कितनी बार हो गए? छः गुणा छः गुणा छः, कितनी बार हो गए? तीन बार हो गए। छः की घात तीन, तीन से कट जाएगा तीन, हमारी आर का मान निकल के आएगा आर बराबर छः सेंटीमीटर। ये हमारे प्रश्न का उत्तर है। इस प्रकार लिख सकते हैं। अतः गोले के त्रिज्या छः सेंटीमीटर है। देखो, अगर आपको वीडियो हमारी पसंद आ रही है तो हमारे चैनल को ज़रूर आप सब्सक्राइब करें और भाई लाइक ज़रूर करें। इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ में शेयर करें जो दसवीं क्लास का एग्ज़ाम देंगे इस वर्ष। बहुत बहुत धन्यवाद।